परिभाषाओं के आधार पर समाजीकरण जो विशेषताएँ हैं वो निम्न प्रकार हैं। पहली विशेषता है समाजीकरण सीखने की आजन्म प्रक्रिया है, यानी जीवन पर्यंत इसमें बच्चा कुछ ना कुछ सीखता है, बड़ा होने के बाद वृत्ति वृद्धावस्था तक कुछ ना कुछ सीखता जाता है। दूसरा है संस्कृति को आत्मसात करना। जिस परिवेश और सामाजिक वातावरण में एक बच्चे का समाजीकरण होता है, उसी सामाजिक वातावरण या संस्कृति की मूल्य प्रतिमान, प्रथाओं, परंपराओं को व्यक्ति सीखता जाता है और अपने आत्म में धारण करता जाता है और उसी के आधार पर उसके व्यक्तित्व का विकास होता है। तीसरा है निरंतर व गतिशील। समाजीकरण जो है जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक व्यक्ति की चलती रहती है और मृत्यु, व्यक्ति की मृत्यु होने के बाद ही उसका समाजीकरण जो है, व्यक्तित्व का विकास है, वो होना बंद होता है। तो इस प्रकार इसे निरंतर व गतिशील प्रक्रिया माना गया है। समय व स्थान सापेक्ष। समाजीकरण भारतीय समाज, पश्चिमी समाज, राजस्थानी कल्चर और जम्मू कश्मीर का कल्चर, उत्तर प्रदेश का कल्चर, ईसाई समाज, मुस्लिम समाज, इस प्रकार के सामाजिक विभिन्नताओं वाले व्यक्तियों का समाजीकरण भी भिन्न भिन्न प्रकार से होता है, क्योंकि उनकी संस्कृति जो है वो अलग है। उनकी संस्कृति के आधार पर वो लोग खाना पीना, उठना बैठना, रहन सहन का तरीका, कपड़े का पहनावा इत्यादि जो विभिन्नताएँ होती हैं व्यक्ति की संस्कृति के आधार पर होता है। सांस्कृतिक विभिन्नताओं के कारण व्यक्ति का समाजीकरण भी भिन्न भिन्न होता है, लेकिन प्रक्रिया सीखने की ही होती है। व्यक्ति सीखने के माध्यम से ही इन सब चीज़ों को धारण करता है और अपने आप का अलग व्यक्तित्व समाज के सामने प्रस्तुत करता है। समाज का प्रकारात्मक सदस्य। समाजीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से व्यक्ति समाज का कार्यात्मक सदस्य बनता है। समाजीकरण अगर एक व्यक्ति का नहीं होगा तो वह व्यक्ति क्या होगा, इसके बारे में आपको बताते हैं एक उदाहरण के माध्यम से। एक बच्चा था मोगली। जन्म के बाद वह जंगल में छोड़ दिया गया रहने के लिए। किसी भी कारण से जंगल में रहते समय वह किस सामाजिक वातावरण में था? जंगली जानवरों के बीच में। जंगली जानवरों की संस्कृति और हमारी संस्कृति में भिन्नताएँ होती है। उनका खाने पीने का तरीका, रहन सहन का तरीका, उठने बैठने का तरीका और मनुष्य मानव समाज में खाना पीना, रहन सहन, उठने बैठने के तरीके में विभिन्न भिन्नताएँ हैं। तो उस बच्चे का समाजीकरण जो हुआ वो जंगली जानवरों के बीच में हुआ, तो उस पर क्या प्रभाव पड़ा? वो जंगली जानवरों की ही सामाजिक सांस्कृतिक मूल्यों को उसने सीखा। क्या सीखा? वह कपड़े नहीं पहनता था, जैसे जंगली जानवर अधनंगे रहते थे उसी प्रकार से वो नंगा रहता था। उसका चलने का तरीका, उसने चल मनुष्य की तरह चलना नहीं सीखा, वह जानवरों की तरह चलने लगा था। उसने भाषा नहीं सीखी, भाषा की जगह जैसे जंगली जानवर इशारों में और हाव भाव, जानवरों के हाव भाव के आधार पर वो अपनी बातों को समझाते थे, वो उसी प्रकार अपनी बातों को समझाता था और उनकी बातों को बहुत अच्छे से समझता था जानवरों की। वह सीधा नहीं चलता था, वह कूद कूद कर पेड़ों के बीच में कूद कर और इस तरह तरीके से चलता था। तो ये क्या है? ये समाजीकरण है और समाजीकरण की भिन्नता इस प्रकार प्रकट होती है, क्योंकि जिस प्रकार की संस्कृति होगी व्यक्ति का समाजीकरण भी उसी सांस्कृतिक परंपरा और प्रथाओं के आधार पर होता है।
इसी प्रकार समाजशास्त्रियों ने भी अध्ययन के आधार पर बताया था। अन्ना, इसाबेला, कास्पर, आसर इस इत्यादि अध्ययन प्रस्तुत किए थे। अन्ना और इसाबेला जो थी वो एक लड़की थी, उसका उसको एक कमरे के अंदर बंद कर दिया गया था कुछ समय के लिए। उसे उसी कमरे में खाना दे दिया जाता था, बाहर के लोगों से उसका संपर्क छोड़ दिया था। तो उससे क्या हुआ, वह उसकी हालत बहुत ख़राब हो गई थी तीन चार साल बाद जब उसे निकाला गया। उसे ना सही से बोलना आता था, ना सही से खाना खाना आता था, ना सही से चलना आता था। तो वह अस्वस्थ बच्चे के रूप में सामने प्रकट हुई। उसे रोशनी से दिक्कत होने लगी थी। तो इससे ये इस इस प्रकार की आदतें होती हैं। समाजीकरण के माध्यम से एक व्यक्ति इतनी चीज़ों को सीखता है कि उसके माध्यम से ही वह प्रकारात्मक सदस्य बनता है समाज का और अपने दैनिक जीवन के जो कार्यों को वो सही तरीके से कर कर सा, सामान्य मनुष्य की तरह प्रकट होता है। नहीं तो एक व्यक्ति जो है उसका व्यक्तित्व जो है सही तरीके से विकसित नहीं हो पाएगा और वह समाज का सक्रिय सदस्य नहीं बन पाएगा।